हे गाइस, आप सभी का वेलकम है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। गाइस, RRB की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। अब आपकी क्या-क्या मांगे होनी चाहिए RRB से, वो यहां पर इस वीडियो में अच्छी तरीके से जान लीजिए, क्योंकि सभी स्टूडेंट की अगर सेम मांगे होंगी और लाखों की संख्या में अगर ईमेल किए जाएंगे सेम टू सेम बातों को लेकर, तो RRB वहां पर आपकी बात को मानने के लिए विवश हो जाएगा, बाध्य हो जाएगा और डेफिनेटली ऐसा हो पाएगा जैसा आप लोग चाह रहे हैं। तो इस वीडियो को टिल एंड तक देखिए, एक एक बात को आप लिख के रखें, एक कागज पेन आप जरूर से अपने साथ रख लें, है ना, क्योंकि यहां पर आप जो अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थे उसकी जीतने की शुरुआत हो गई है। RRB को आपके आगे झुकना पड़ा है और बिल्कुल जो सच होता है ना, सच का साथ सब देते हैं, तो वही हो रहा है। क्योंकि इस बार RRB के एनटीपीसी के जो एग्जाम है उसमें बहुत बड़ा स्कैम हुआ है, बहुत बड़ी धांधली जैसा कि लग रहा है, क्योंकि अगर धांधली भी ना कहें, स्कैम भी ना कहें, तो यहां पर RRB ने बिल्कुल पूरी तरह से सब परिवर्तित कर दिया। भाई पहले जैसे RRB NTPC का रिजल्ट आता था उसी हिसाब से देना चाहिए था ना, क्योंकि ये तो एक सीबीटी फर्स्ट का एग्जाम है। हर एग्जाम को देख लीजिए, चाहे यूपीएससी है, चाहे स्टेट लेवल का कोई भी पीसीएस का एग्जाम होता है, चाहे एसएससी का एग्जाम होता है, सीजीएल का एग्जाम होता है, तो वहां भी क्या होता है, जो स्टेज वन का एग्जाम होता है वो केवल क्वालिफाई करना होता है, वहां पे थोड़ी ना सीटों का अलॉटमेंट किया जाता है। तो बिल्कुल यहां पर RRB जो कर रहा था वो गलत कर रहा था। तो चलिए यहां पर वो पॉइंट जान लीजिए जिन पॉइंट्स को आपको रखना है RRB के सामने। और ये जो पॉइंट है गाइस, ये आपको कहां पर मेल करना है पहले वो जान लीजिए।
वीडियो बढ़ने से पहले गाइज मैं आपको बता दूं कि आप हमारी कोई भी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जहां पर यहां पर सभी ई बुक पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाती है। जैसे कि आप एसएससी, रेलवे या किसी और अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जैसे फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो बिल्कुल डिस्काउंटेड प्राइस है, 50% के डिस्काउंट प्राइस पर आप ले सकते हैं। अगर आप STATIC GK पढ़ना चाहते हैं तो STATIC GK की पीडीएफ आप यहां पर बहुत छोटे से अमाउंट यानी कि 50% के डिस्काउंट के साथ परचेस कर सकते हैं। सभी पीडीएफ के लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं।
देखिए RRB का जो ईमेल है, ईमेल पर आपको RRB को करना है, ठीक है, RRB committee C O double M, देखिए स्पेलिंग का बहुत ध्यान रखना है क्योंकि अगर आ, सही नहीं होगा तो गलत जगह चला जाएगा, ठीक है। Committee at at the rate rail R A I L rail net dot gov dot in, तो ये है RRB का mail, R R B committee C O double M I double T double E at the rate R A I L N E T net dot G O V dot in. इस पर आपको मेल करना है और आपके पास जो समय है वो 16 फरवरी 2022 तक का समय है, ठीक है गाइस। तो चलिए क्या क्या आपके मेन पॉइंट होनी चाहिए, क्या क्या बातें होनी चाहिए जो आपको RRB के सामने रखनी है।
देखिए यहां पर जो आपका सबसे पहला पॉइंट होना चाहिए, सबसे पहली बात होनी चाहिए वो ये कि एनटीपीसी और group D का जो एग्जाम है, ठीक है, वो कब तक पूरा होगा, कब तक पूरा होगा, कब तक पूरा होगा, यानी कि पूरा शेड्यूल बताइए, पूरा कैलेंडर हमें बताइए कि कब तक इसका फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा, फाइनल रिजल्ट कब तक होगा ये पूरा एग्जाम। एक तो ये चीज हमारी होनी चाहिए सबसे पहली प्राथमिकता के तौर पर। दूसरा यहां पर होना चाहिए कि जो RRB NTPC है, एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट है, उसमें 20 गुना छात्रों को शामिल किया जाए, जो करीब तीन साढ़े तीन गुना छात्रों को यहां पर शामिल किया गया है सीबीटी फर्स्ट के रिजल्ट में, तो यहां 20 गुना छात्रों को इस रिजल्ट में शामिल किया जाए। ठीक है, ये हमारा दूसरा पॉइंट होना चाहिए। गाइस तीसरा पॉइंट होना चाहिए कि जो group D एग्जाम है, group D एग्जाम से group D एग्जाम से सीबीटी टू को हटाया जाए, सीबीटी टू एग्जाम को हटाया जाए, ये हमारा तीसरा मुद्दा होना चाहिए, हटाया जाए। ठीक है, तीन पॉइंट। चौथे पॉइंट पर आते हैं। चौथी जो आपकी बात रहेगी वो ये रहेगी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, किस group D एग्जाम के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो है, जैसा कि पहले नोटिफिकेशन में था, जो ये विज्ञप्ति जारी की गई थी group D के लिए, तो वहां पर 1.5 गुना छात्रों को शामिल करने की बात की गई थी, तो शामिल किया जाए, डेढ़ गुना छात्रों को शामिल किया जाए। ठीक है, ये मुद्दा हमारा रहना चाहिए, कितना, डेढ़ गुना छात्रों का शॉर्टलिस्ट किया जाए group D के एग्जाम में। फिर आता है हमारा पांचवा पॉइंट आता है कि मेडिकल स्टैंडर्ड, मेडिकल स्टैंडर्ड पहले जैसा हो, ये नहीं कि जो दो तीन दिन पहले जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया उसके अकॉर्डिंग हो, स्टैंडर्ड पहले जैसा रहे, पहले जैसा पहले होता रहा या पिछले नोटिफिकेशन में रहा है, ये हमारा होना चाहिए पांचवा पॉइंट। छठा मुद्दा होना चाहिए हमारा कि हर एक फाइनेंशियल ईयर में, हर एक फाइनेंशियल ईयर का कैलेंडर जारी करे, कैलेंडर जारी करे रेलवे, हर एक फाइनेंशियल ईयर का। भाई मान लीजिए 2022 है तो 2022 का पूरा कैलेंडर यहां पर जारी होना चाहिए। क्लियर। सातवां पॉइंट हमारा यहां पर आता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय जो ईडब्ल्यूएस का मुद्दा बन रहा है, ईडब्ल्यूएस जो है वर्तमान तिथि का मान्य किया जाए। ठीक है, वर्तमान तिथि का मान्य किया जाए, वर्तमान तिथि का, क्योंकि उस टाइम पे तो भाई ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनना ही पॉसिबल नहीं था, तो बच्चा कहां से लाएगा, तो वो अब का माना जाए जो अब छात्र बना रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारे हो गए कितने पॉइंट हो गए, सात पॉइंट हो गए। आठवां पॉइंट हमारा आता है, आठवां पॉइंट हमारा आता है, और आठवां पॉइंट है कि group D एग्जाम जो है,
उसका टेंडर एनएसईआईटी की बजाय की बजाय किसको दिया जाए, ये दिया जाए जी टीसीएस को। जैसे पहले टीसीएस कराता रहा है, टीसीएस ही इस एग्जाम को कंडक्ट कराए। ठीक है, नौवां पॉइंट आता है नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को बदला जाए, नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को बदला जाए, मतलब इसको कोई ना कोई इसका ऑल्टरनेट निकाला जाए, क्योंकि कहीं कहीं क्या होता है ये चीजें थोड़ी समझ से बाहर हो रही हैं कि किसी बच्चे को तो 30-30 मार्क्स का नॉर्मलाइजेशन मिल जाता है और किसी को 2 मार्क्स का नॉर्मलाइजेशन मिलता है। तो ये चीजें थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी के साथ होनी चाहिए कि कैसे ऐसा पॉसिबल है, जबकि आप ये भी दावा करते हैं, रेलवे ये भी दावा करता है कि सारे पेपर को लगभग एक जैसा बनाया गया है। जब एक जैसा बनाया गया है तो एक पेपर में बच्चे को 2 मार्क्स मिल रहे हैं या 30 मार्क्स, या फिर कम भी हो जाते हैं, मार्क्स कम भी हो रहे हैं, डिक्रीज भी हो रहे हैं मार्क्स, तो ऐसा कैसे है? तो इसको थोड़ा सा इसमें तब्दीली लाई जाए, इसमें कुछ परिवर्तन लाया जाए या इसका कोई ऑल्टरनेट सॉल्यूशन निकाला जाए। ठीक है, दसवां पॉइंट आता है और दसवां पॉइंट ये है कि एक वेटिंग लिस्ट निकाली जाए, एक वेटिंग लिस्ट निकाली जाए ताकि कोई भी सीट, सीट खाली ना रह जाए, है ना, खाली ना रह जाए। क्योंकि कई बार क्या होता है हजारों की संख्या में सीटें खाली रह जाती है, क्योंकि कुछ बच्चे किसी और अदर, अ, पोस्ट पर चले जाते हैं, किसी और अदर डिपार्टमेंट में चले जाते हैं, तो जो, अ, रेलवे की या किसी भी डिपार्टमेंट की जो सीटें होती हैं वो खाली रह जाती है। तो अगर वेटिंग लिस्ट होगी तो जो शॉर्ट लिस्टेड छात्र हैं उनको यहां पर शामिल किया जा सकता है। तो गाइज ये हमारे कुछ पॉइंट होने चाहिए, आप लोगों के कुछ 10 पॉइंट होने चाहिए जिनको लेकर आप अपना, अ, मुद्दा रख सकते हैं। वहां पर ईमेल जो कि मैंने आपको बता ही दिया है, आपको ईमेल करना है और जब सारे छात्र एक जैसे, अ, ईमेल करेंगे तो उसका नतीजा फिर आपके फेवर में ही आएगा। RRB committee at rail net dot gov dot in पर आपको 16 फरवरी 2022 तक ये मेल करना है। उसके बाद 4 मार्च को इस कमेटी का निर्णय निकलेगा। ठीक है, तो आपको 16 तारीख से पहले पहले ये अपना पक्ष रख देना है। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो में यही था, आपको यही बात बतानी थी, अ, कि आपको इन 10 बातों को लेकर, अ, वहां पर ईमेल करना है। वीडियो पसंद आ गई वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर ज्यादा से ज्यादा करना ताकि सभी बच्चे एक ही बात को वहां पर उनके समक्ष रख पाए, आरआरबी के समक्ष रख पाए। क्लियर? तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.